हेलो दोस्तों आज मेरे पास एक Samsung का LED TV आया है जिसका model number है इसमें इसका motherboard खराब था तो इसके अंदर मैं universal motherboard इंस्टॉल कर रहा हूँ यह मैं दिखा देता हूँ यह मेर फास यह वाला motherboard है universal तो इसको मुझे यहाँ पे fit करना था मैंने पुराना वाला motherboard निकाल दिये इसमें इसी की body में इसको fit कर रहा हूँ तो यह मैंने plastic के कुटके इसमें LFM मार के चिपका दिये हैं इसको कसने के लिए और यह ऐसा motherboard था तो इसमें से मैंने यह कि अध्या निकाल दिया यह तो निकाल दिया यह ओक्स वाल नकाल दिया फिटिंग की वज़े से यह इसमें जैक निकाल दिया कि यह वाला सोकेट निकाल दिया यह वाला डायोट निकाल दिया तक कि इसकी फिटिंग प्रॉपर इसके अंदर हो जाए कि आप देख सकते हैं इसके अंदर यह हॉक्स का निकला हुआ है जैक ट्यूनर निकाल रखा है और यहां से कि 12 वोल्ट का अडेप्टर का सोकेट निकला हुआ है डायोट निकाल रखा है मैंने यहां से और उसका शॉकेट भी 12 वोल्ट का है तो इसमें यहां से जब मैंने ऑक्स का सोकेट निकाला यह मैं दिखा देता हूं यह है वो देभी इसको निकाला तो उसके बाद मेरे सेट में नो साउंड का प्रोब्लम आया तो उसको सॉल्ट करने के लिए यह मैं आपको दिखा देता हूं यह मैंने यह तीन पॉइंटों का अपस में शॉट करा है उसके बाद मेरा साउंड आ गया और मेरा सेट ओन हो गया और इसमें एक प्रोब्लम हो थी यह आप इसमें दिख सकते हैं यह इसके पावर सप्लाई के आउटपूट के कनेक्शन लिखे हूए है तो इसमें मैंने जब बी अल यूँ onов पर दिया तो मीरे बेकलईट डायिक्ट ऑन हो रही थी off नहीं हो रही थी फिर सको हटाके मैंने यह ओपर वाले pwm dim के उपर दिय इससे मेरी बेकलई ऑन और Off दोनों हो रही है इस वाले से नहीं हो रही थी तो इससे मेरा ये backlight भी on off होने लग गई है और इसकी original socket थी जो IR की उसी को मैंने इस्तमाल कर लिया उनके pins को match करके मैंने connection उसी socket के अंदर बना दिये जिससे मेरा इसका IR connection पूरा हो गया और बाकी मैंने पेपर का एक पेपर से इसका प्लैप बना दिया है तो पर अच्छे से फिटिंग कर दिया है यह आप देख सकते हैं अब यह फिटिंग के वक्त बुरा नहीं लगेगा कि कस्टमर को भी अच्छा लगेगा और ऐसे इसमें साइड वाले में भी मैंने यह आप देख सकते हैं सैड में पेपर लगा दिया है कि अब इसको मैं पूरा फिटिंग करके आपको चला कर दिखाता हूं कि यह मैंने टीवी को पैक कर लिया है यह आप देख सकते हैं कि अच्छे से फिटिंग होगी है इसकी और यह टीवी मैंने ओनकर रखा है आपको डिस्पली चेक करा देता हूं यह डिस्पली प्रॉपर आ गई है मैं इसके सर्विस कोड आपको बता देता हूं इसका सर्विस मोड का नंबर है इनपुट पच्चिस अस्षी और रेजोलेशन कोड का नंबर है इसका इनपुट 0 3 7 7 1 और यह 1 से लेकर 7 तक होता है तो अब अगर आपका फुल HD का पैनल है तो इनपुट 0 3 7 7 1 लगा सकते हैं और अगर आपका फुल HD पैनल है तो आप input 03772 लगा के अपने set को set up कर सकते हैं तो इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें and keep watching